चलिए आज कुछ यम्मी सा, कुछ हेल्दी सा, झटपट बन जाने वाला रेसिपी बनाते हैं और कुछ नया सा, है ना। हम लोग हम हम लोग का दिमाग में Yakhni Pulao सुन के क्या आता है, या फिर चिकन या फिर मटन, लेकिन आज हम बनाएंगे अंडे से yakhni pulao और बिल्कुल झटपट हमारा ये पुलाव बन के रेडी हो जाएगा और कुछ अलग सा आपके बच्चे खाएंगे तो उनको बहुत ही मज़ा आएगा। तो फिर चलिए बनाते हैं कुछ अलग सा yakhni pulao. हमने ना ये एक चम्मच भर के खड़ा धनिया ले लिया है और खड़ा सौंफ ले लिया है, दोनों को एक एक चम्मच लिया है। और इसको ना हमको ड्राई रोस्ट नहीं करना है, बस ऐसे ही कच्चा ना ये को ये में रख के और इसको कूट लेना है हल्का हल्का, मतलब ज़्यादा कूट के बारीक नहीं करना है, बस एक में दो टुकड़े हो, हो जाए, बस इतना ही हमको कूटना है। देखिए हमने ये पानी ले लिया है, हमने ये पानी नाप के लिया है। हमारा दो कप चावल है ना, तो हमने चार कप पानी लिया है। तो ऐसे इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग हम लोग नमक डाल दे रहे हैं और इसको बॉईल आने देंगे। देखिए सब बॉईल आ गया है ना। अब बॉईल आने के बाद हम लोग इसको दो से तीन मिनट तक इसमें बॉईल आने के खूब अच्छे से पका लेंगे अपने पानी को, फिर हमने फ्लेम को ऑफ कर देंगे। देखिए हमने ये पैन ले लिया है, इसमें हमने दो चम्मच ना कुकिंग ऑयल डाला है और हमने ना ये चार अंडे को बॉईल करके ले लिया है। और अब और इस अंडे को ना इसमें हम लोग फ्राई करेंगे। थो, थोड़ा सा फोक से इसको, थोड़ा सा कांटा वाला चम्मच से इसको थोड़ा सा होल कर देंगे ताकि जो जो उछलता है ना अंडा वो उछले नहीं। इसको थोड़ा सा होशियार हो के आप लोग फ्राई करिएगा, क्योंकि ये थोड़ा इसका तेल ना थोड़ा सा उड़ता है, आपके हाथ उधर पड़ने का चांस है, इसलिए इसको अच्छा सा कलर आने, कलर आने तक इसको फ्राई हमने कर लिया है। देखिए हमने उसी तेल में ना दो ठो हमने आलू काट के लिया है। हमारा आलू बारीक बारीक है, ज़्यादा मोटा मोटा नहीं है। और अपने आलूओं को ना अच्छे से हम लोग इसको फ्राई करने देंगे, फ्राई होने देंगे। इसका कलर बदलने तक हमको फिफ्टी परसेंट ना तेल में ही अपने आलू को पका लेना है। फिफ्टी परसेंट ज़्यादा नहीं, बस फिफ्टी परसेंट। हमारा फिफ्टी परसेंट ना जब ये मसाले में जाएगा तब पकेगा। देखिए हमारा आलू बिल्कुल बन के रेडी हो गया है। हमने ये ना भगोना ले लिया है और इसमें हमने चार चम्मच भर के ना कुकिंग ऑयल डालेंगे। अगर आप लोग चाहें ना तो घी में भी इसको बना सकते हैं। हमने कुकिंग ऑयल ले लिया है। हमने दो ना मीडियम साइज़ के प्याज लिया है और प्याज को इस प्याज को इसमें डाल दे रहे हैं और इसको कलर चेंज होने तक इसको फ्राई करेंगे। हमको ना इसको ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है, बस हल्का फुल्का इसका कलर चेंज होने, तो ज़्यादा कलर चेंज होगा तो ये काला काला लगने लगेगा, इसलिए हमको इसको ज़्यादा कलर नहीं चेंज करना है। और इसमें से आधा प्याज ना हम लोग निकाल ले रहे हैं और आधा प्याज को इसी में रहने देंगे। हमने ये प्याज गार्निशिंग के लिए निकाल रहे हैं, जो बाद में हम लोग डालेंगे। देखिए हमने जीरा और काली मिर्च है, लौंग, इलायची, दालचीनी है, अपने खड़े मसाले को ले लिया है और इसी तेल में हम लोग इसको डाल देंगे और अच्छे से अच्छे से खुशबू आने आने तक इसको हम लोग थोड़ा सा भून लेंगे अपने खड़े मसाले को। देखिए अच्छे से खुशबू आ गया है। हमने भर के एक चम्मच ना अदरक और लहसुन का पेस्ट लिया है इसको भी हम लोग इसमें डाल देंगे अच्छे से। इसमें ना हम लोग थोड़ा सा पानी डाल देंगे क्योंकि हमारा मसाला ज़्यादा ड्राई लग रहा है। तो देखिए थोड़ा सा हमने पानी डाल दिया है। और इसमें हम लोग तो धनिया पाउडर एक चम्मच हमने ले लिया है और हमने ना थोड़ा सा नमक ले लिया है क्योंकि हमने नमक पानी में भी डाला हुआ है, तो हम लोग अंदाज से ही नमक डालेंगे। और देखिए हमने जो फिफ्टी परसेंट चावल थी आलू पकाया था ना फिफ्टी परसेंट, अब इसमें हम लोग डाल देंगे और थोड़ा सा जीरा और काली मिर्च का पाउडर भी डाल दे रहे हैं। अब इसको हम लोग थोड़ा एट्टी परसेंट तक इसमें गल जाएगा जब तक हमारा ये मसाला भुनेगा। देखिए हमारा मसाला भी भुन जाएगा, हमारा आलू भी पक जाएगा। देखिए हमारा मसाला बिल्कुल भुन चुका है और आलू भी एटी परसेंट तक पक चुका है। हमने जो ये पानी में सौंफ और धनिया को बॉईल करके रखा था ना, हम वो पानी इसमें अब छान के डाल दे रहे हैं अच्छी तरह से। अब इसको अच्छे से तरह से थोड़ा सा हम लोग हल्के हल्के हाथों से चलाएंगे क्योंकि इसमें हम आलू डाल चुके हैं। हमारा आलू बिल्कुल पतला पतला काटे हैं ना, तो इसमें टूटने का डर भी रहता है, तो इसलिए हम इसको हल्के हल्के हाथों से चलाएंगे। और देखिए हमने इसके इसके इसमें एक बॉईल आने का इंतज़ार करना है, बस एक बॉईल आ गया है। हमने ये बासमती राइस चावल ले लिया है दो कप। इसको हमने आधा घंटा पहले धो के और इसको भिगो के रख दिया था। ये हमारे साइज़ में बिल्कुल बड़े बड़े हो चुके हैं हमारे बासमती राइस। इसमें डाल के हम लोग अच्छी तरह से इसको चला देंगे। और देखिए हमने ना ये एक कप भर के दही ले लिया है। हमारा दही बिल्कुल फ्रेश है, खट्टा नहीं है। इसको हम लोग डाल देंगे। देखिए हम लोग चाहते ना तो अपने दही को मसाले में डाल के भून सकते थे, लेकिन हमने पानी में दही क्यों डाला, क्योंकि इससे ना हमारा दही का जो हल्की फुल्की जो खटास है ना वो कायम रहेगा, बरकरार रहेगा। इसलिए हमने इसको, इस दही को हमने पानी में डाला है, अपने चावलों के पानी में डाला है, मसाले में नहीं डाला है। आप लोग चाहें तो मसाले में भी डाल सकते हैं, अगर आप लोगों को खट्टा पसंद नहीं है तो मसाले में डाल दीजिएगा तो ज़्यादा खट्टा नहीं होगा। हमने देखिए छः से सात हमने हरी मिर्ची ले लिया है, इसको बीच से कट लगा लिया है, इसको भी डाल सकते हैं। अगर आप लोग तीखा ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप लोग मसाले में ना सूखी लाल मिर्ची डाल सकते हैं, वो भी ठीक रहेगा। हमने ऊपर से लिया है। देखिए हमने आधा नींबू का लिया है, इसको अच्छी अच्छी तरह से इसका बीज निकाल के निचोड़ देंगे। इससे ना हमारा चावल बिल्कुल खिले खिले बनेंगे और हल्की खट्टी खट्टी टेस्ट भी आएगा। तो हमारा ये ना यखनी बहुत ही अच्छा, बहुत ही लाजवाब बन के रेडी होगा। इसलिए हमने इसमें खट्टा खट्टा सा फ्लेवर डालने के लिए ये सब हमने चीज़ें डाला है। आप लोग भी इसको ज़रूर से डालिए, बहुत ही अच्छी खुशबू वाला हमारा ये राइस बन के रेडी होगा। अब इसको ढक के हम लोग बस दो मिनट पकाएंगे। देखिए हमारा सारा पानी ड्राई हो चुका है, बस नीचे हल्की हल्की थोड़ी थोड़ी पानी है, बस उतना ही है। अब अब जो हमने इसमें अंडे को फ्राई करके रखा था ना, उसमें हम लोग ऊपर से इसको इसमें डाल देंगे। आप लोग जितना अंडा चाहें उतना बॉईल करके इसमें डाल दीजिए। और इसको अब हमने ना अपने फ्लेम को बिल्कुल ऑफ कर दिया है और थोड़ा सा धनिया पत्ता हमने काट के इसको मैरिनेशन के लिए कर दिया है और थोड़ा सा धनिया पत्ता हमने बचा लिया है, बाद में प्लेटिंग करेंगे तब उसमें डालेंगे। हमने जो आधा प्याज बचा कर रखा था ना उसको भी हमने डाल दिया है और इसमें से भी हम थोड़ा सा बचा कर रख दिया है प्लेटिंग करने के लिए।
और इसको हम लोग ढक देंगे और ढक के इसका भाप इसका अंदर ही जब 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 तक ना निकले तब तक इसको ढक के रहने, यानी कि दस मिनट तक हम इसको ढक के छोड़ देंगे। अब हम इसका प्लेटिंग करते हैं। देखिए हमारा कितना खिला खिला राइस बन के रेडी हुआ है, हमारा अखनी कितना खिला खिला कितना है ना, बिल्कुल झटपट बनने वाला हमारा ये रेसिपी। ज़रा भी परेशानी नहीं हुआ, ज़रा भी दिक्कत नहीं आया, ज़रा भी झंझट का काम नहीं है, बिल्कुल मेहनत, बिल्कुल बिना मेहनत वाला हमारा ये अंडे वाला अखनी बन के रेडी हुआ है। तो आप लोग भी इसको ज़रूर से बनाइए एक बार, हमारे इस अंडे वाले यखनी को बनाइए और इसको ट्राई करिए। ये बहुत ही यम्मी, बहुत ही टेस्टी बन के हमारा रेडी होता है। अब हम थोड़ा सा इसमें जो प्याज बचा कर रखा था ना, उसको इसमें डाल दे रहे हैं। इस और थोड़ा सा धनिया पत्ता से इसको सजा दे रहे हैं, जिससे हमारा हमको बहुत ही टेस्टी और यमी हम इसका टेस्ट बन के हमारा रेडी हो गया हो गया है। बहुत ही अच्छा हमारा रेसिपी बन के रेडी हुआ है। तो ये जगह अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो ना, तो हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे इस आसान सी रेसिपी को रेसिपी को आप लोग ज़रूर से बनाइए और ट्राई करिए। अपने बच्चों को खिलाइए, अपने बड़ों को खिलाइए, हमारे रेसिपी को बनाइए और एंजॉय करिए। अल्लाह हाफिज़।